नमस्कार मैं हूँ सवाखान राही और आप देख रहे हैं लुक मीडिया भारत में कुरोना संकड ने भयावे रूप ले लिया है संक्रिमन्ट की दूसरी घातक लहर के बढ़ने के साथ ही दुनिया भर के तवाम देशों की ओर से अमर्जेंसी मेडिकल सप्लाई की रफ्तार भी बढ़ गई है पिछले सप्ता ब्रेटेन और अमेरिका से विमानों में वेंटिलेटर दवाईया और ऑक्सीजन उपकरन भारत पहुचने लगे थे अबिवारता का केले दिल्ली के अंतराष्टी हवाई अड़े पर 25 विमानों में भर कर 300 टन रहा सामगरी पहुच चुकी थी लेकिन मेडिकल सामानों की खेप हवाई अड़ों पर पड़ी रही दिल्ली के अधिकारियों ने स्थाने मीडिया को बताया कि मंगलवार शाम तक इन सामानों को बाटा नहीं जा सका था यानि अपातकाली मदद की पहली खेप को आए एक सब्ता से जादा हो गये थे लेकिन ये जरूरत मंदों तक नहीं पहुच सकी थी मैं केंदी सरकार ने इस बासे साफ इंकार किया कि विदेश से आई इस मदद के रूरत मंदों को पहुचाने में देर हुई स्वासमंतराले ने बयान में कहा कि वे हवाई एंडेसन सामानों की क्लियरिंग और उन्हें सई जगे पर पहुचाने के लिए रात दिन काम कर रहा है लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और है अब देखना ये होगा कि ये विदेशी मदद अस्पतालों तक कब तक पहुच दी है असलाव पर वाही में आपकी क्या राय है कमेंट करके हमें जरूर बताएं और देश और दुनिया की खबरों के लिए देखते रहिए लुक मीडिया एकमेट हमारे सार